Hello friends, so finally Indian cinema के रिबल स्टार और बाहुबली Prabhas की आने वाली बड़ी फिल्म Adipurush में लंकेश के किरदार के लिए Saif Ali Khan को फाइनलाइज कर दिया गया है, जो कि इस फिल्म में रावण का किरदार निभाने वाले हैं, जो कि एक बेहद ही ज्यादा इंटेलिजेंट डेमोन था। बताते चले दोस्तों आपको कि Om Raut के डायरेक्शन में बनने वाली ये फिल्म एक बहुत ही बड़े बजट पर बनाई जा रही है, जिसका इंतजार पूरा इंडिया काफी बेसब्री से कर रहा है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं फिल्म Adipurush के बजट के बारे में, बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन कितना होगा और साथ ही साथ जानने वाले हैं दोस्तों कि इस फिल्म के लीड में आपको सीता के रूप में कौन सी एक्ट्रेस नजर आएगी और लक्ष्मण के रूप में कौन सा एक्टर नजर आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। और अगर आप भी इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी कुछ दिनों पहले ही सुपरस्टार Prabhas की मच अवेटेड फिल्म Adipurush की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की गई थी, जिसके लीड में Prabhas को Adipurush यानी कि मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी के किरदार को फाइनलाइज किया गया था। वहीं दोस्तों कल इस फिल्म के लीड में एक और विलन का किरदार निभाने वाले लंकेश के कैरेक्टर को भी फाइनलाइज कर दिया गया, जिसमें Saif Ali Khan नजर आने वाले हैं। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म में एक रावण है और एक राम है। राम जी के कैरेक्टर के लिए तो दोस्तों Prabhas को लिया गया है, जिनकी हाइट 6.2 फीट की है। लेकिन दोस्तों बात करें यहाँ पर Saif Ali Khan की, तो दोस्तों Saif Ali Khan Raavan के कैरेक्टर में जमते हैं या नहीं, यह तो अब आने वाला समय ही बता पाएगा। लेकिन अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म की पूरी स्टार कास्ट की, तो दोस्तों रूमर्स है कि इस फिल्म के लीड में आपको सीता माता के कैरेक्टर के लिए कियारा आडवाणी को अप्रोच किया जा रहा है। वहीं दोस्तों इस फिल्म में श्री लक्ष्मण जी के किरदार के लिए रणवीर सिंह या फिर Vidyut Jamwal को लिया जा सकता है, जिनकी की हाइट भी काफी अच्छी है और एक्शन में भी दोनों ही स्टार्स काफी आगे हैं। इसी वजह से दोस्तों इस फिल्म की जो स्टार कास्ट है वो तो काफी बड़ी होने वाली है और बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म धमाल भी मचाने वाली है। लेकिन अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग की और इस फिल्म की रिलीज डेट की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म को जनवरी 2021 में शुरू किया जाएगा, जिसके पोस्ट प्रोडक्शन का काम अभी से शुरू हो चुका है। यह फिल्म काफी बड़े सेट पर बनाई जा रही है, जिसके लिए दोस्तों इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स भूषण कुमार और Om Raut काफी मेहनत भी कर रहे हैं। अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर कि इस फिल्म का बजट कितना है, तो इस फिल्म का दोस्तों बजट लगभग 550 से 600 करोड़ रुपए के बीच में रखा गया है। और दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाड़ा और मलयालम भाषा में लगने वाली है। जैसा कि आप सभी देख ही चुके हैं दोस्तों कि Prabhas का स्टारडम दिन पे दिन इंडियन सिनेमा में बढ़ता ही जा रहा है। वो इंडियन सिनेमा के इकलौते ऐसे सुपरस्टार है जिनकी फिल्मों ने 100 करोड़ से ज्यादा की दो बड़ी फिल्में दी है और अपने ओपनिंग डे में ही ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर Adipurush के बारे में, तो दोस्तों Adipurush एक काफी बड़े बजट पर बनाई जा रही एक हिस्टोरिकल एक्शन ड्रामा फिल्म होगी और इस फिल्म को प्रभु श्री राम जी के ऊपर बनाया जा रहा है। इसी वजह से दोस्तों ये फिल्म इंडिया की सभी भाषाओं में लगभग 50 करोड़ से ज्यादा की ओपनिंग लेगी। इस हिसाब से दोस्तों इस फिल्म का जो पहले ही दिन का कलेक्शन होगा वो लगभग 250 से 300 करोड़ रुपए का सिर्फ इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ही होगा। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को कितने रिकॉर्ड तोड़ते हुए आप देख सकते हैं, यह तो आप अंदाजा भी नहीं लगा पाएंगे। बताते चले दोस्तों आपको कि Prabhas के स्टारडम को देखते हुए ही उन्हें इस फिल्म में श्री राम जी के कैरेक्टर के लिए फाइनलाइज किया गया है। वहीं दोस्तों अगर इस फिल्म में लक्ष्मण जी के कैरेक्टर के लिए रणवीर सिंह या फिर Vidyut Jamwal फाइनलाइज हो जाते हैं तो ये फिल्म इंडियन सिनेमा के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 2000 करोड़ से ज्यादा की कमाई तो इस फिल्म के लिए एक मामूली सी बात होगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या Prabhas की इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अच्छा रेस्पॉन्स मिलेगा या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और दोस्तों Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको बॉक्स ऑफिस, साउथ, हिंदी और हॉलीवुड फिल्मों की न्यूज मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।